असलाम गाइस माइने में सजीद अबास वजादी और आज के सुझी टुटोरियल के अंदर हम नंबर सिस्टम की जो है वो सेकंड वीडियो के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसके अंदर हम बाइंडरी से डैसिमल की कनवर्जन्स को देखेंगे किस तरही से कैसे हम बाइंडरी नंबर होता है वह जीरो और वन होता है तो हमारे पास एक बाइंडरी नंबर गिवन है हमें और इसको हम कनवर्ट करेंगे डैसिमल के अंदर और फिर इसकी जो डैसिमल आएगा उसी को हम वापस बाइंडरी के अंदर लेकर आएंगे सबसे पहले हमने कनवर्ट करना है इस नंबर को decimal में इसका असान तरीका हमारे पास यह होता है हम right hand side से लिखना start करते हैं 1 multiply by 2 की power 0 1 multiply by 2 की power 1 फिर 0 multiply by 2 की power 2 1 multiply by 2 की power 3 और फिर 0 multiply by 2 की power 4 फिर 1 multiply by 2 की power 5 इस तरीके हमारे पास उन answers को हम सम कर लेंगे एंट पर तू की power समने increase करते जानी है और right से numbers को लिखना start करना है left से करेंगे तो आपका answer गलत हो जाएगा तू की power 0 हमारे पास 1 होता है और answer 1 आ जाएगा तू की प्लेस 8 41 42 43 32 32 प्लेस 8 40 42 43 यह हमारा 43 आंसर इसका निकला है और यह जो 43 है यह हमारा डेसिमल नंबर आ चुका है अब हमने इसी डेसिमल नंबर को convert करना है binary के अंदर डेसिमल नंबर को बाइंडर करने के लिए simply हम इसका LCM ले ले लेते हैं तू से जो भी हमारा 41 और 2 120 यह हमारा पास अंसर आ गया 101011 यह हमारा 2 में convert हो चुका है जो हमने binary नंबर था वही हमारा इस इस binary नंबर आ चुका है तो हमने सबसे पहले binary number को डेसिमल में convert किया जिसका हमारे पास यह process था binary को देसिमल में कनवर्ट करने का उसके बाद हमने एक डेसिमल नंबर जो हमारे पास आया था उसको हमने बाइनरी के अंदर कनवर्ट कर दिया जो हमारा यह प्रॉसस था बाइनरी के अंदर कनवर्ट करने का तो इस तरीके से आप बाइनरी नंबर को डेसिमल में और डेसिमल वीडियोस के अंदर हम मजीद कर्वर्जन को देखेंगे तो हमारी आज की वीडियो के लिए इतना ही इंशालला इन वीडियोस में आपसे मुलाकात होगी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए अल्ला हापिस